हेलो एवरिवान और वेलकॉम बैक टू कॉमर्स अप्टिट्यूट सो डियर लर्नर्स आजी आमें वेरी कुईकली प्रिवियस योर एक्जामरे आसी थिबा फॉंडामेंटल सब मैनेजमेंट अकाउंटिंग सब्जेक्टर रेसियो अनलेसिस चाप्टर रो क्वेस्चिन्स गुडिका रिवाइच करीवे कुजाउचे मोर आसा एबंग विश्वास पिला मने रेसियो अनलेसिस चाप्टर कु भल्ला भावरे पड़ी थिबे जेवुँँबी रेसियो अस तुम्हर सिलाब असरे दिया जाईची से गुडिको भल्ला भावरे कवर अब करी थिबे तो एबे आमें देखी बाक एमीती प्रिवियस येर रो क्वेस्चिन्स गुडिका आसी ची एबंग एक्सपेक्ट करी बा एई भड़ी आ क्वेस्चिन्स तमरा परिखेर आसी बा जदी रेसियो अनलेसिस रू लंग क्वेस्चिन्टी आसू ची तो बहुत क्विकली आमें रिवाइच कर दबा एवडा सबू तो एठर मुँ येर मेंसन करी नी कोई येर आसी ची बट तम्हें धरी की चालो एक क्वेस्चिन्स गुडिका रिपीट मध्य हाई ची एंड इम्पोर्टन मध्य तम मने का पाई जदी भी प्राक्टिस कर दबीचा गोटतरो क्वीकली देखी दियो तमोटिके रिवाइच टाइप रो है जिवा प्रत्थमा क्वेस्चिन कहिला दा फॉलोइंग इन्फर्मेशन आर एक्स्ट्रक्टेड फ्रॉम धॉप्स अफ एक कंपानी लिमिटेड सेठी कीची इन्फर्मेशन आठी दिया गोला एक कंपानी लिमिटेड रो कॉरेंट रेशियो देदला 2.75 इस्टु 1 एसिद टेस्ट रेशियो देदला 1.25 इस्टु 1 कॉरेंट लाइबिलिटीज देदला 60,000 फाइंड आउट कॉरेंट आसेट्स, लिक्वीड आसेट्स, इन्फर्मेंट्री पिले क्वेस्चिन टी 2005 रे आसी थेला एबंग एक्जाक्ली एई टाइप्र क्वेस्चिन तमर 2024 लास्ट योर मध्यों आसी ची तो केमिती करीबा, सर्भा प्रथमें आमें देखीबा कॉरेंट रेशियो कथा एठार कुहा जाईची तो कॉरेंट रेशियो रो फार्मूला कण आमें लेखी देबा current asset टा आमोरो को उठो बहारीबो current ratio रो formula रो बहारीबो आमें जानी चे current ratio is equal to current asset divided by current liabilities एठर देखा current ratio 2.75 is to 1 देईची ता और्थ एठरे 2.75 होची current asset एबं 1 होची current liability बाद तमे current ratio जो दी कहीबो 2.75 होची current ratio ता लेठर देखा current ratio जागारे मुँ 2.75 लेखी देली इजी इक्वाल to current asset आमोको जोणा नहीं तो CA लेखी देली current liabilities question देएची 60,000 तो current assets इजी इक्वाल to 60,000 जाटी एपट जाईकी 2.75 रे multiply है जबा तो एठर आसी गळला 1.65,000 तो परिखेर जोदी current ratio दिया जाई थी बो current asset काड़िवा पाइँ कोई थी बो तमे current ratio रो फार्मूलारों ही current assets काड़ि देई पारी बो जाहा भी भ्यालू देईची put करो जोडा काड़िवा को थी बो शेट अट्टोमेटिकाली बाहारी जीबो बुजी पारिला next कोईची liquid assets केते काड़ो liquid assets आमर कोट भारी बो ना liquid ratio भारी बो liquid ratio रो अन्यो नाम्मा उची quick ratio बा acid test ratio एइटी tricky कर दाला एठी acid test ratio लेखी दला एठी liquid asset कोई दला तो पिला मेंटे ये confused ही जीबे तो एठी मने रोख्या दर का liquid ratio रो अन्यो नाम्मा quick ratio एबंग acid test ratio तो liquid ratio बा एठी लेखी दी पारी बो acid test ratio is equal to formula कणो liquid asset by current liabilities so liquid ratio बा acid test ratio देखो question देईची 1.25 is to 1 मने तो में 1.25 को नबो liquid asset जोणा नहीं current liabilities 60,000 so liquid assets is equal to 60,000 एपड़ुको जाईकी 1.25 सोईता multiply ही जीबो एबंग answer आमुको मिली गोला 75,000 75,000 तो current assets काड़ी ले liquid assets काड़ी ले third रे कोईची inventory काड़ inventory केमती भारी बो आउची पिलांका पाइटी के tricky ही जीबो जै आमुको inventory लेटेट तो किछी कोईला नी देखा पी ले एठी मुँ लेखी ची liquid assets आमोर केमीती भारे all current assets are liquid assets except inventory and prepared expenses एड़ा मने रखा प्रत्यक्टी current assets को आमें liquid assets कोही परिबा के बड़ो दूइटी current assets सेतीरे जीबो नी वट्टा उची inventory बस stock कोई थाओ वट्टा prepared expenses तेनु आमें current assets रूँ एड़ीटी आइटम को माइनस कर देले आमको liquid assets मिली जीबो तो बस एई फोर्मुलार रूँ आमें inventory पाट्टी कर देबा लिक्विड assets अल्लेडी आमें काढ़ी लेवे देखा उपरे 75,000 current assets काढ़ी ले 1,65,000 inventory आमें काढ़ी बा तेनु इन्वेंट्री जाए गारे इन्वेंट्री लेखी जेले prepared expenses question रे नाही नील तेनु को रेटा लेखी ले चलीबो न लेखी ले चलीबो so 75,000 is equal to 1,65,000 minus inventory so minus inventory is equal to 1,65,000 75,000 minus 1,65,000 okay so minus inventory is equal to 75,000 minus 1,65,000 that is minus 90,000 एपुदु minus cancel हे गला so inventory is equal to 90,000 तो आमोंगो देखी वारा ची formula गुडिको भला भाबरे मने रखा से फ़र्मूला रा elements नी तमुको कही दब जे तमुको जो item डी काडिवारा ची से टा कोई formula को use कले बाहरी पारी बाब तो टिक्के ध्यान दब आच्छा इए गोटे गोले question कला next आगोडे question देखेवा from the following data calculate चारोटी आइटम काडिवा पाइं कोई ची gross profit ratio, net profit ratio, inventory turnover ratio, working capital turnover ratio data कौन देए ची sales, cost of sales, net profit, inventory, other current assets ठीक हो ची fixed assets, net worth, debt and current liabilities तो आमें गोटे परे गोटे formula गोडिको लेखीबा एबंग देखीबा से formula रे आसुत बाइ element गोडिको कौन तो एठ्वोँ आमें से element गोडिको पीक करीबा value गोडिको पीक करीबा एबंग ratio गोडिको compute करीबा प्रथमें आशिला gross profit ratio तो gross profit देखेवा प्रफिट रेशियो तमर आसिबा gross profit कोऊ नेट प्रफिट कोऊ तार denominator माने sales आसिबा तोड़े ता और्थाउची gross profit sales रो केत्ते परसेंट net profit sales रो केत्ते परसेंट एगडिको प्रफिट रेशियो नेट प्रफिट रेशियो मोने रखिबा gross profit ratio is equal to gross profit divided by sales into 100 बट question ने देखा sales तो देईची बारो लखे 60,000 पट gross profit देई नी ताला में केम दिकाडिवा आमें जानी चे gross profit is equal to sales minus cost of sales देखा तमें जानी चो ना sales गोटे भी जिनसोर जो selling price थाई सेथरे दीटा जिनसो मिसी की थाई गोटे तो cost मिसी की थी भो plus profit cost आउ profit मिसी ले sales आमें एटा जानी चे mathematics भी पड़ी गाई चे बास एठी change कर देला एठी sales रो ना cost रो ना एठी cost of sales बाँ cost of good sold profit होची तमें ग्रस profit ताला एठी profit काड़े ले केम दिवायरी भो profit is equal to cost एपड़े पड़े वो sales minus cost ही जी भो तो एग्जाक्ली एठी मोद्यों सेया है इची gross profit is equal to sales minus cost इको आमे cost of sales लेखी ताऊ जोड़ा की question रे देची 9 लख्य 60,000 टंका ओके ता sales देची 12 लख्य 60,000 minus cost of sales देची 9 लख्य 60,000 आशिला 3 लख्यो जोड़ा की gross profit बरतान formula formula रे value put कर दबा gross profit 3 लख्यो divided by sales होची 12 लख्य 60,000 into 100 so 23.81 percentage आमुरा आशिला gross profit ratio fine तापर जिबा net profit ratio formula कना net profit by sale into 100 net profit question देची की देको एटी net profit directly कोई दीची लख्य 80,000 sales देची 12 लख्य 60,000 तो आमे divided by 12,000 into 100 कर दबा 14.29 percentage आशिला आमुरा net profit ratio तापर जिबा activity ratio रो कोटे ratio that is inventory turnover ratio बस stock turnover ratio बेटा कोई था ही पारे यार formula उची पिले cost of sales divided by average inventory होबा को था बट जोदी average inventory देई नी माने opening inventory, closing inventory देई थिले आमे opening plus closing divided by 2 करी की average inventory काड़ी थांते बट एठी जोदी आमे question देखिवा एठी केबड inventory लेखाई ची तेनू करी के आमे formula रेठी cost of sales divided by inventory लेखिले तो ध्यान्न दबा जोदी opening closing देई थिवा तो formula एजवा cost of sales divided by average inventory तो cost of sales केते question देई ची देखा 9 लख्य 60,000 का cost of sales inventory उची चारी लख्यो एठी इन्टू 100 करीबो नी पिले ध्यान रखा 9 लख्य 60,000 divided by 4 लख्यो result जहावी आसीबो सेथिर तम्हें times आड करीबो माने turnover ratio stock turnover ratio बा inventory turnover ratio कोऊ debtor turnover ratio कोऊ creditor turnover ratio कोऊ एगुडिक जत्तोड आसीबो working capital turnover जत्ते भी turnover ratio आसीबो सेगुडिक तम्हें times आड करीबो तारबी रीजीन ओछी बट एबे आमें सेवड़ा बुझुण है तो खाली answer मोने रखा है गला inventory turnover ratio next आमें जिबा working capital turnover ratio working capital turnover ratio रो formula आउची कोण पिले है sales divided by working capital working capital केमती भार है जोड़को आमें net working capital बोली कोऊचे एटी तो gross की net कीची कोही नी तो आमें by default networking capital बुझी बा तो all current assets सामें अबा जोटी inventory plus other current assets आशी गला जोड़को आना short रह कोईचे all current assets minus current liabilities current assets minus current liabilities कोले आमको working capital बा networking capital मिली जिबा so inventory चारी लख्या other current assets देईची question जे तिनी लख्या अशी हजार minus current liabilities देख्या तिनी लख्या देईची clearly so आशी गला चारी लख्या अशी हजार जोटा working capital बर्तन formula पकाईबा working capital turnover ratio is equal to sales उची 12 लख्या साथे हजार divided by working capital उची 4 लख्या अशी हजार तो आमरो answer आशी गला 2.63 times ओके चला आगो को बड़िवा next from the information given below find out the different ratios ठीक हची एड़ी देखो question number A देला B देला C देला A रे किछी data देला कोहिला current ratio काड़ो B रे किछी data देला कोहिला stock turnover ratio काड़ो C रे पूरा data देला देखो केते कोहिला कोई की ratio काड़ो किछी कोथा ने आमें one by one कोरी काड़िवा प्रथमें एरू current ratio काड़िवा current ratio केते हब current ratio रो फर्मूला तमा जानी चो current assets by current liabilities so question rate देखो तमें चाही लेटा को गोटतर खाली ओभर लुक कर दिया मुटतरी लेखी देईची question देखो sundry rate अची stock in trade अची bills receivable अची prepared expenses अची एत्तिको current assets अची तो यक्को मिसेदेले दुई लख्या पच्चास जार टंका current assets अची गला current liabilities जोदी कोई भी sundry creditor and bills payable देजी दीटा मत्र देखो sundry creditor गोटे रोहिला एबंग bills पेबुल गोटे रोहिला साथे चारिस लख्य टंकार current liabilities रोहिला ताल एबे आमे current assets by current liabilities कर देले 2.5 आमोरा अस्तिकला current ratio ता प्रजिबा B कू B रे देखो COGS माने cost of goods sold देला 10 लख्यो टंका opening stock लख्य कोडिये जोड़ा की opening inventory आमे कोई पारिबा closing inventory बा closing stock 80,000 देला कोईला stock turnover ratio काड़ तो stock turnover ratio रोठी formula काणे जीबा पिले cost of goods sold hold divided by average inventory average inventory केमती भारिबो opening plus closing divided by 2 तालेडी देखो stock turnover ratio is equal to cost of goods sold divided by average inventory stock turnover ratio तो अलेडी 10 लख्यो देईची average inventory केमती भारिबो opening inventory लख्य कोडिये 1000 plus closing inventory 80,000 divided by 2 लख्य कोडिये प्लस 82 लख्यो 12 लख्यो डिवाइड़ बाई 2 जे लख्यो ताले 10 लख्यो डिवाइड़ बाई लख्यो टेन टाइमस आमर आसी कोला stock turnover ratio कोईची जदी turnover ratio देईती भा तम्हें times रे लेख्यों एत्ती की थर आसी बर्सो को turnover हो जी तापर जीबा section question number C को सीरे दखा बहुत गुड़े डाटा दे दला sundry creditor current liability bills payable current liability bank overdraft current liabilities outstanding salary current liabilities sundry debtor current asset bills receivable current asset stock of goods चुड़क आमें inventory को हुचे current asset, prepared insurance current asset short term investment current asset and cash at bank current asset so basically किची current liabilities किची current assets देला एबां कोईची quick ratio काड़ हो बा liquid ratio काड़ हो ओके so quick ratio रो formula काणे जीबा liquid assets divided by current liabilities liquid asset केमती भारिबा अल्रेडी मुँ कोहीली देखा all current assets are liquid assets except two items inventory and prepared expenses तरनो current assets रूँ आमें जो दी prepared item एबां stock of goods जोड़ा को inventory भूली कोईचे एब दुईटा को minus कर देले current asset रूँ आमोको liquid asset मेली जीबा ताले प्रत्था में देखेवा current asset केते sundry debtor, bills, receivable, stock of goods prepared insurance, short term investment cash at bank सब बुतिको आ current assets को मिसे ही देले आसी गला लखे 22,000 current assets ताले आपरे liquid assets केते होबा ना लखे 22,000 current asset रूँ आमे stock of goods and prepared insurance ये दुईटा को minus कर देले बुजी परलो ताले आमोको मिली गला आठारे liquid asset लखे 35,000 ता liquid asset आमको लखे 35,000 मिली गला वर्तान current liabilities सो current liabilities रे किये किये जिबो question रे कौन देएची sundry, creditor, bills, payable, bank, overdraft and outstanding salaries सबुतिको मिली गला आशी गला लखे टूंका so liquid asset लखे 0.3 divided by current liabilities लखे 1.35 आशी गला आमोर कोन एठी liquid ratio ओके आच्छा, ता पर 2023 रा इतिंगे question टे आशी थला तो बास आजी एतिकिया में देखिबा 2023 ये जो question टे आशी थला देखा from the following balance sheet of Mr. Rakes आज अन 31st March 2021 calculate gross working capital and net working capital भूद भोला कोता है एठार देखा liabilities तमार fixed liabilities, current liabilities देला fixed assets, current assets देला तो एठी gross working capital कोही ची मने तो में मिन्निंग बुजिवा दर का gross working capital र अर्था उची all current assets बिजनेस रे जेत्ते भी current assets थी बो सबुको sum total करी देले आमुको मिनी जिबा gross working capital तो एठार देखा question दे जहाँ भी current assets थीला सिए तुमार inventory, sundry debtor, bills receivable, short term securities, marketable securities and cash at bank, cash in end सबुतिको मिसेई देली मोर आस्टिको लाठी पांचो लख्यो दुई हजार चारिसो बास तरी हुए ता calculation कोड़ी mistake थी बा देखी दवड़ी का जोदी कोड़ी item मिस कर देची बड़ concept मुँ ठीको उची ओके सबुतिको current assets को मिसेई दियो जहाँ value आसीला सेट आहीं gross working capital and net working capital माने काण़ ना current assets रू बा gross working capital रू आमें जोदी current liabilities को माइनस करी बा ताले आमुको मिली बा networking capital बा जेनरली ताको working capital बोली भी कुआ जाए ओके तो एठारे current assets तामें काड़ी दीचे पांचो लोख्य 2422 तरी current liabilities देख़़दी बाहरी गोला short term loans, sundry credit or bills payable outstanding expenses तो लोख्य 2622 तरी बर्तमान networking capital current assets minus current liabilities 3,49,800 तो पिले मोटा मोटी भावरे देख़़वा को गल ले है आमारो जो liquidity liquidity ratios गुडी को रहिला current ratio, liquid ratio, absolute liquid ratio से गुडी को परिख़़पा important तमारो activity ratios जो रहिला turnover ratios, stock turnover, debtor turnover creditor turnover एबंग turnover भीतरे collection period किमबा payment period एक गुडी को भी आसी थाए 360 बार 365 डिवाइड़ रेशियो करी थाओ तमे से गुडी को आसी थाए ताक को टिके देखी भा profitability ratios गुडी को भी question आसे जेमित एठी कोई ला तमारो gross profit, net profit, expenses गुडी को भी आसी भा तास होई तो टिके तमे जो working capital रोईला एक गुडी को भी देखी दबा बाकि सिल्लाबसर जहाँ भी रेशियो देची ता formula गुडी को टिके टिके देखी दियो बहुत simple question परिखेरे पचारी भा तमे attempt कोरी पारी भा जस्ट तमारो formula एंड item टिके रिमेंबर थिबा दरकार बास आजरो class रे एतिकी discussion पिले जहाँ भी अधर information रही ची सड़ा मुँ पच्छरे सेयर करी भी काली तो परिख्या आची शो विश्यू all the very best जेतिको MCQ प्राक्टिस करा जैची सेगुडिको प्राक्टिस करा प्रपलली रिभाइज करा ओके description box टिके चेक कर दिया सेटि मुँ के ची आओ लिंक प्रोबाइड कर दूची प्रिवियस येर मुँ प्राक्टिस करा इधिली पिलांको MCQ सेगुडिको तमुको मेडी जीब बसेथिक आजिरो discussion थिला तो थांक यू फो वाच्टिस वीडियो तिल देन विश्यू आल वेरी वेस्ट